हमारे साथ टी राघवन जुड़े हुए हैं। राघवन, प्रधानमंत्री मोदी को अब यहाँ से इसरो जो सेंटर है वहां पहुंचने में कितना वक्त लग जाएगा? उसके बाद आपसे एक सवाल हम जरूर जानना चाहेंगे जिसको पहले पूछा था देवेंद्र ने, उस पर हम चर्चा करेंगे। लेकिन बहरहाल तो आप ये बताइए कितना वक्त लगेगा प्रधानमंत्री मोदी को इसरो सेंटर जाने में?
जी देखिए, HAL एयरपोर्ट से इसरैक पीनिया जहां पर मिशन ऑपरेशन कॉम्प्लेक्स है इसरो का, उसकी दूरी तकरीबन 23 किलोमीटर है और आखिरी के एक किलोमीटर जहां पर फिलहाल हम मौजूद हैं जालहल्ली क्रॉस से लेकर सिस्टम सर्कल तक, वहां पर एक किलोमीटर का रोड शो प्रस्तावित है। तो हम ये अंदाजा लगा रहे हैं कि पहले के जो 20 किलोमीटर है वो तो हालांकि 20 मिनट में पूरे कर लिए जाएंगे। पूरे रोड्स को वहां पर जो है वो खाली करवा दिया गया है HAL से लेकर जो जालहल्ली क्रॉस का रोड है, और यहाँ से एक किलोमीटर का ये रोड शो है तो लगता है कि यहाँ पर एक 15-20 मिनट का वक्त और लगेगा। तो हम ये मानकर चल सकते हैं कि अब से 40 मिनट के बाद वैज्ञानिकों से मिलने की जो बात लगातार प्रधानमंत्री भी कह रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि हम सिर्फ इसलिए उद्बोधन करने, संबोधित करने आ गए लोगों को क्योंकि लोग बहुत सवेरे से उनके इंतजार में वहां पर HAL एयरपोर्ट के बाहर बड़ी तादाद में जमा हुए थे, लेकिन अब वो जो है वहां से निकल चुके हैं और इंतजार किया जा रहा है इस जगह पर आने का, जालहल्ली क्रॉस का, जहां से उनका एक रोड शो होगा छोटा सा। उसके बाद वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है वो इस रैक के वैज्ञानिकों से मिलने मिशन ऑपरेशन कॉम्प्लेक्स में चले जाएंगे।
ठीक है, तो हम उम्मीद कर रहे हैं कि देवेंद्र, आपने प्रधानमंत्री मोदी को सुना, आपका सवाल भी शायद उन्होंने सुन ही लिया, <laughs> जवाब भी दे ही दिया है।
हाँ, आमतौर पे अमित, और बहुत हैरानी की बात थी कि देश के प्रधानमंत्री अगर देश के किसी हिस्से में जा रहे हों और वहाँ के मुख्यमंत्री ना दिखें, मुख्यमंत्री तो छोड़िए मंत्री भी अगर ना दिखें तो थोड़ी सी हैरानी ज़रूर ये होती है कि आमतौर पर ऐसा नहीं होता है।
प्रोटोकॉल के लिए भी कोई मंत्री नहीं थे।
और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह बोला कि उन्होंने अपनी तरफ से ये कह दिया था कि क्योंकि बहुत सुबह वो पहुँच रहे हैं तो इसमें आने की ज़रूरत नहीं है, प्रोटोकॉल के का जहमत उठाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। और आप सोचिए कि आखिर वो ऑफिसर भी वहाँ पे जा ही रहे हैं, जो लोग हैं वहाँ पे बेंगलुरु वासी वो मौजूद हैं, ऐसे में किसी मंत्री का भी नहीं होना, मुख्यमंत्री तो छोड़िए किसी मंत्री का भी नहीं होना, वो थोड़ी सी तस्वीर विचित्र सी ज़रूर ये थी कि ऐसा कैसे संभव हो सकता है।
हाँ।
लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी निश्चित तौर पर अमित उससे एकदम परे है, उनका अपना फोकस अभी क्लियर है कि मुझे कहाँ जाना है, मैं किसके लिए आया हूँ, किससे मिलने जाना है।
हम्म हम्म
खुद उन्होंने बताया भी कि अपने आप को रोक नहीं पा रहे हैं। और अमित एक चीज़ और देखें कि तकरीबन 6000 किलोमीटर का सफ़र करके वो आए हुए हैं।
हाँ, बिल्कुल,
पिछले चार दिन से वो फॉरेन में है और फॉरेन ट्रिप में हम लोग जानते हैं और मैंने तो खुद कवर करके देखा है कि कितना मिनट टू मिनट एक्टिव रहता है उनका पीएम का।
बहुत हेक्टिक होता है।
और 6000 किलोमीटर का सफ़र करके फ्लाइट टाइम उनको लगभग लगा होगा साढ़े सात घंटे के आसपास, और सीधे वहाँ से एयरपोर्ट और एयरपोर्ट से सीधे उन वैज्ञानिकों के बीच, वहाँ से आएंगे सीधे एयरपोर्ट फिर वापस दिल्ली। तो ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का शेड्यूल मैनेजमेंट जो है ना वो बहुत हैरान करता है और वो बहुत दिलचस्प है कि अगर आपका फोकस क्लियर है, आपको पता है कि आपको जीवन में क्या चाहिए, क्या आप करना चाह रहे हैं, तो फिर ऐसा शेड्यूल भी आपको थकाता नहीं है।
और बिल्कुल आज आपने शेड्यूल का जिक्र किया, आ, क्योंकि हम बात तो कर ही रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी पहुंचे। आप सोचिए कि प्रधानमंत्री मोदी जब निकले जोहान्सबर्ग से तब वहां पर रात थी, वो रात को पूरा फ्लाइट में रहे, उसके बाद बिल्कुल सुबह सुबह करीब छः साढ़े छः बजे वो पहुंच गए एथेंस। पूरा दिन उन्होंने काम किया, फिर से वो फ्लाइट में रहे और फिर वो आ गए भारत। तो कुल मिलाकर उनका जो टाइम मैनेजमेंट इतना बखूबी है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा वक्त सोचते हैं कि होटल में ना रहें, वो फ्लाइट में ही वो वक्त गुजार दें और जो आपके पास दिन का टाइम जो रहता है वो काम करके उसका कहते हैं ना ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन कर लें। बहरहाल प्रधानमंत्री मोदी ने यहाँ पर एक और नारा भी दिया है, जय विज्ञान जय अनुसंधान, क्योंकि वो मानते हैं कि जो रिसर्च है वो आने वाले वक्त में देश के लिए और साथ ही साथ हम ह्यूमैनिटी के लिए यानी पूरी दुनिया के लिए बहुत कारगर साबित होगा और उसमें भारत कहीं ना कहीं बहुत आगे जा रहा है। कोविड के काल से हमने देख लिया है, चाहे वो वैक्सीन को बनाना हो या फिर आज चांद के सतह पर जाके परचम लहरा देना हो। राघवेंद्र, प्रधानमंत्री मोदी जब वहां जाएंगे तो कुछ आपको पता लगा किस तरह का प्रोटोकॉल रहने वाला है और क्या होने जा रहा है? आज पवन हमारे साथ जुड़ा है। पवन, प्रधानमंत्री मोदी बस पहुंचने वाले हैं, उन्होंने भाषण में एक बात तो बिल्कुल क्लियर कर दिया, बहुत उत्सुक हैं वो साइंटिस्ट से मिलने के लिए। आपने तो चीफ से भी बात की थी, क्या कुछ तैयारियां की गई है जब प्रधानमंत्री मोदी पहुंचेंगे, उसके लिए कुछ खास तैयारी है सेंटर में?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैं सिस्टम सर्कल पर हूं अमित, और आपको बता दें कि यहां सिस्टम सर्कल पर एकदम सड़क को खाली करवा लिया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां से निकल गए हैं। 24 किलोमीटर का सफर है, लेकिन लगभग उसमें 20 मिनट का वक्त लगेगा। लेकिन उसके बाद इस इलाके में, पीन्या इलाके में अगर की हम बात करें तो यहीं पर इसरो का स्ट्रेक सेंटर है, जहां पर वैज्ञानिकों से मुलाकात के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंच पा रहे हैं। और अगर मेरे कैमरामैन आपको दिखाएंगे तो यहां एक कतार में लोग तिरंगा झंडा लेकर खड़े हैं, भारत माता की जय के नारे लगा रहे हैं। और यहां अब हमें भी जरा एक कोने में कर दिया गया है। जरा देखिए किस तरीके से लोग सुबह पांच बजे से लगातार यहां पहुंचना शुरू हो गए थे। तिरंगे सबके हाथ में हैं। आपको एक बात और गौर करनी चाहिए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आए हैं तो उन्होंने जय जय जवान जय किसान और जय विज्ञान की बात की, और यहां पर किसी पार्टी विशेष के झंडे नहीं है, तिरंगा है, ये भारत का जश्न है। और इस जश्न में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कैसे उत्साहित हैं वो स्पष्ट दिखाई दे रहा है। सर, आप यहां आए हैं, आपके लिए यहां आना क्या मायने रखता है, जबकि खुद मोदी जी भी यहां वैज्ञानिकों का हौसला बढ़ाने के लिए आ रहे हैं?
सर, अगर हारेगा उस टाइम भी मोदी था, अ- अभी विन हो गया, अभी भी मोदी है। हर कदम इंडिया का झंडा उछालने को हर कदम अभी दक्षिण अफ्रीका से भी हर कदम यूटिलाइज कर रहे हैं देश को जिताने का।
देश को जिताने के लिए मोदी जी ये कह रहे हैं कि जब चंद्रयान दो विफल हुआ था तब मोदी थे, तो आज जब जीत हुई है तब मोदी जी को क्यों नहीं होना चाहिए। और इसीलिए अब बड़ी संख्या में लोग यहां पहुंचे हैं और सबकी निगाहें इस सड़क पर टिकी हैं कब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का काफिला सामने दिखाई देगा।
अच्छा पवन, क्योंकि आपने तो बात की है इसरो के चीफ से मिस्टर सोमनाथ से, तो उनसे जब बातचीत हो रही थी और जब उनको पता लगा कि प्रधानमंत्री मोदी खुद पर्सनली आके तमाम लोगों से मिलने जा रहे हैं, उनसे मुलाकात करेंगे, तो उसके लिए क्या किस तरह का रिएक्शन उन्होंने दिया और किस तरह की तैयारियां सेंटर में की गई हैं?
जी बिल्कुल, मैंने उनसे पूछा था कि क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आ रहे हैं और उन्होंने कहा कि हम उनका उत्सुकता के साथ इंतजार कर रहे हैं। वो तस्वीरें भी हमने देखी थी जो 2019 में चंद्रयान 2 के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसी मिशन कंट्रोल सेंटर में पहुंचे थे। एक बार फिर जब वहां पहुंचेंगे तो doctor S Somanath isro chairperson वो उनका स्वागत करेंगे। के सिवन भी साथ में होंगे, जिनके कंधे पर हाथ रख के पिछली बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ढांढस बढ़ाई थी। इसके अलावा 150 के आसपास वो वैज्ञानिक होंगे जो Chandrayaan 3 मिशन में शामिल थे। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पिछली बार जब आए थे तब चंद्रयान लॉन्च हो रहा था, लेकिन अब जब आ रहे हैं जब Chandrayaan 3 की सफल landing हो चुकी है, तो ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पास वक्त होगा वैज्ञानिकों से बात करने का, जो पूरी Chandrayaan 3 की टीम है उससे मुलाकात करने का, प्रोजेक्ट डायरेक्टर से बात करने का। तो ये वैज्ञानिकों के लिए भी गर्व की बात है कि देश का सर्वोच्च पदस्थ अधिकारी या कहें कि सर्वोच्च अधिकारी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद यहां उनकी पीठ थपथपाने के लिए पहुंच रहे हैं, तो उनके लिए गर्व की बात है और सबको इसका लम्हे का इंतजार है।
बिल्कुल ए और पवन सोचिए कि खास बात यह है कि प्रधानमंत्री मोदी ने और बिल्कुल देखिए, प्रधानमंत्री मोदी ने अपना इतना बिजी शेड्यूल में भी वक्त निकालते हुए और इतना सफर करने के बावजूद सीधे उन्हीं के पास पहुंच रहे हैं, साइंटिस्ट के पास पहुंच रहे हैं, तो ये बताता है कि प्रधानमंत्री मोदी कितना रिस्पेक्ट रखते हैं देश के इन साइंटिस्ट के लिए। और साथ ही राघवन जुड़े हुए, राघवन, प्रधानमंत्री मोदी जब जाएंगे, अगर आपकी बात हुई होगी सेंटर में, क्या प्रधानमंत्री मोदी वहां से लाइव मॉनिटरिंग भी देखेंगे किस तरह से जो विक्रम लैंडर है और साथ ही साथ जो प्रज्ञान रोवर है वो किस तरह से काम कर रहे हैं, ये तमाम चीजें प्रधानमंत्री मोदी जाकर देखेंगे, उनको दिखाया जाएगा?
जी बिल्कुल, देखिए तय कार्यक्रम के हिसाब से जब उनको रिसीव किया जाएगा इसरो चेयरमैन के जानिब से और कुछ फॉर्मर चेयरमैन को भी स्पेशल इनवाइटी इनवाइट किया गया है, उसके बाद ये बताया गया है कि मिशन ऑपरेशन कॉम्प्लेक्स में सीधे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचेंगे। वहीं से अभी Chandrayaan 3 की मॉनिटरिंग हो रही है। जैसा आपने बताया, लैंडर विक्रम और रोवर प्रज्ञान दोनों ने वहां पे साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट शुरू कर दिए हैं। हो सकता है कुछ नई तस्वीरें भी प्रधानमंत्री के सामने दिखाई जाएं, क्योंकि अब लगातार संपर्क में हैं और जिस तरह का वहां से डाटा भेजा जा रहा है चांद की सतह से, जो मिशन ऑपरेशन कॉम्प्लेक्स में वैज्ञानिक बैठे हैं, उसका लगातार एनालिसिस भी किया जा रहा है और कई सारी नई तस्वीरें वहां से सामने आ रही है। तो हो सकता है कुछ नई तस्वीरें प्रधानमंत्री को प्रज्ञान रोवर और विक्रम लैंडर की दिखाई जाए। और दूसरी सबसे बड़ी बात, जो चंद्रयान 2 का ऑर्बिटर है वो भी 100 गुना 100 किलोमीटर की कक्षा में फिलहाल चांद के चक्कर लगा रहा है और वो भी हर 2 घंटे में अमित एक बार जो हमारा विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर है उसको स्पॉट कर रहा है। हो सकता है वो जो खास तस्वीरें हैं वो भी प्रधानमंत्री के आ, सामने रखी जाएं। करीब करीब 40 मिनट तक ऐसा बताया जा रहा है कि प्रधानमंत्री वैज्ञानिकों के साथ बात करेंगे। जो अभी टाइम अपडेट हुआ उसके मुताबिक ठीक साढ़े सात बजे प्रधानमंत्री का कार्यक्रम जो है इस ट्रैक में शुरू हो जाएगा। यहाँ पर जहाँ हम मौजूद हैं वो अगले पंद्रह मिनट में पहुंचेंगे और वहां से तकरीबन बीस मिनट का एक रोड शो है उनका यहाँ से प्लान किया गया, जिसके लिए आप देख रहे हैं यहाँ पर लोग जो है हाथों में तिरंगा झंडा लेकर काफी बेसब्री से उनका इंतजार कर रहे हैं।
अच्छा राघवन, आपके पास बस लौटते हैं। एक जो अहम चीज देवेंद्र से मैं जानना चाहता हूं, देवेंद्र, क्योंकि लगातार आप पीएमओ के साथ टच में भी रहते हैं, आखिरकार क्या प्रधानमंत्री मोदी भले ही बोलते हैं ना पर्दे के तो सामने है नहीं, वो पीछे हैं इस पूरे मिशन में, क्योंकि मॉनिटरिंग जो होती रही है, तो किस तरह से लगातार वो और उनकी टीम देखती थी कि किस तरह से जो मिशन chandrayaan 3 है वो सफल हो?
देखिए, तो सरकार का रोल सबसे अहम ये रहता है कि आप इनेबल करें। काम तो करना है वैज्ञानिकों को, लेकिन सरकार की भूमिका वहाँ हो जाती है कि जो संसाधन उनको चाहिए, पहली बात तो वो आप उपलब्ध कराएं। दूसरी चीज़ कि उनके पीछे वो बताएं कि देश आपके साथ है, देश की सरकार आपके साथ है, ताकि वो ज़्यादा उत्साह के साथ काम कर सके। इसके अलावा प्रधानमंत्री दफ्तर की बात करें या प्रधानमंत्री की बात करें तो इसमें बहुत ज़्यादा रोल नहीं रहता है। लेकिन ओवरऑल अगर आप देखें तो स्पेस सेक्टर को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2014 के बाद इतने सारे काम किए हैं कि आपको ये समझ में आएगा कि आज जो उपलब्धि है, भले ही इसरो की स्थापना 1969 में हो गई है, लेकिन पिछले 10 से 9-10 सालों का जो बदलाव है वो एक अलग लेवल पर ले जाने वाला बदलाव है। अलग लेवल पर ले जाने वाला इसलिए कि उन्होंने ये कहा कि इसको प्राइवेट सेक्टर के लिए जैसे ही आप खोलेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा और अकूत टैलेंट को आप इनवाइट करते हैं। और इसी काम को किया उन्होंने जब स्पेस सेक्टर को स्पेस सेक्टर को प्राइवेट सेक्टर के लिए भी खोला। आप अंदाज़ा लगाएं अमित कि पिछले 3-4 सालों में 140 से ज़्यादा स्टार्टअप ऐसे हो गए हैं जो कि स्पेस टेक्नोलॉजी पे काम करते हैं।
बिल्कुल।
और ये सिर्फ स्पेस टेक्नोलॉजी के लिए नहीं होता है, जबकि मुझे याद है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बैठक में मंत्रियों को ये कहा कि स्पेस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल एग्रीकल्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर, हेल्थ, हर एक सेक्टर में आपको करना है। जैसे रिमोट सेंसिंग के द्वारा जो चीज़ें आप जानते हैं उस पर काम भी किया जा रहा है कि कैसे ट्रेन को ये पता चले कि आगे 10 किलोमीटर क्या है, उससे एक्सीडेंट बचाया जा सके।
बिल्कुल।
और ऐसे अनेक उदाहरण हैं। तो अगर सिर्फ आप स्पेस सेक्टर का विकास करते हैं तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ स्पेस में आपको फ़ायदा होता है, उसके फ़ायदे दूसरे जगह भी होते हैं।
देखिए, इसका मैं एक एग्जांपल देता हूं देवेंद्र, क्योंकि मेरी बात हो रही थी एक साइंटिस्ट से, तो हमने जैसे बात की जब टच फोन को लेके, कि टच जो हमने बोला कि ये टच फोन जो आया जिसमें आप स्क्रीन में आप स्मार्टफोन में देखते हैं ना, आप उंगली लगाते हैं और उस, वो काम करने लगता है, बटन की जरूरत नहीं है। तो मैंने बोला कि देखिए अच्छा कितनी अच्छी बात है कि आज के दौर में हो रहा है। बोलते हैं आज के दौर की बात नहीं है, ये तो तब हो गया था फिफ्टी सिक्सटीज में जब नासा इस्तेमाल कर रहा था और स्पेस में तब ये टच स्क्रीन वाला जो सिस्टम आ चुका था, बाद में हमारे पास आया है। तो करीब करीब 20 से 30 साल लग जाते हैं, जो स्पेस टेक्नोलॉजी होगी उसको हमारे आम जिंदगी में लाने में वक्त लग जाता है, लेकिन वो बहुत कारगर साबित होता है, जैसे कि एक टच स्क्रीन का हमने आपको एग्जाम्पल दिया। बहरहाल पवन के पास चलते हैं। पवन, जब आपकी बात हो रही थी इसरो के चीफ से, तब उन्होंने बताया आखिरकार प्रधानमंत्री मोदी ने पर्सनली उनको फोन किया था, और क्या उसके बाद से ही आप कह सकते हैं कि तैयारी एक तरह से हो चुकी थी कि प्रधानमंत्री मोदी उनसे मिलने आ रहे हैं और ये सारा जो कार्यक्रम है किस तरह से अरेंज करना है, ये सारी तैयारियां किस तरह से की जा रही थी, क्या बताया आपको चीफ ने?
देखिए अमित, सबसे बड़ी बात यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां आएंगे, इस बात का उन्होंने फोन पर संपर्क करके बता दिया था कि मैं आपसे आना चाहता हूं, मिलना चाहता हूं, लेकिन mission complex control, mission operation complex वो स्थान है जो चंद्रयान की लॉन्चिंग से पहले ही तैयार है, बीविंग विद एनर्जी और इंफॉर्मेशन। तो वहां से Chandrayaan 3 की लैंडिंग सफल कराई गई थी, सभी वैज्ञानिक वहीं थे, उसका लाइव ट्रांसमिशन हमने देखा, तो तैयार तो पहले से ही था। अब गर्व की बात यह है कि अब वो इस बात को लेकर आश्वस्त है कि Chandrayaan 3 काम कर रहा है, ठीक तरीके से प्रज्ञान बाहर आ चुका है। उसके अलावा अब तस्वीरें और डेटा भी लगातार मिल रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने ऑर्बिटर टू, टू से ली गई वो तस्वीरें भी दिखाई जाएंगी जिसमें प्रज्ञान रोवर और विक्रम लैंडर स्पष्ट तौर पर चांद की सतह पर खड़े हुए दिखाई देंगे। इसके अलावा वीडियो डेटा लगातार आ रहा है, तो फिलहाल मौजूदा स्थिति क्या है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ब्रीफ की जाएगी। और बता दूं आपको, जब हम सुबह 4 बजे यहां पहुंचे थे तो चंद्रयान टीम के वैज्ञानिकों को हमने यहां से पहुंचते हुए देखा था। तो लगभग 5 बजे से पूरी टीम यहां इसरो के इसरैक सेंटर में मौजूद है और बेसब्री से उस लम्हे का इंतजार कर रही है जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचेंगे और उनसे संवाद करते हुए नजर आएंगे।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।